मद्पदेश के च्छतरपुर जिले में इस्थित है बागिश्वरधाम बागिश्वरधाम सरकार की प्रसिद्धी अब किवल मद्पदेश या भारत दीश तक सीमित नहीं है बलकि यहां के महराज श्री धीरेंड रिक्रिश्ण शास्त्री आध्यात्म का दर्बार विदेश में भी कर आए है चतरपुर से तकरीबन 35 किलोमीटर की दूरी पर इस्थित एक छूटा सा बड़ा गाउं में इस्थित है बागिश्वरधाम आप यहां पर हनवान जी महराज के बाला जी के रूप में तर्षन कर पाएंगे यहां पर लोगों की समस्याओं को श्री धीरेंड रिक्रिश्ण महराज द्वारा सुना जाता है और उनका समाधान भी किया जाता है लोग यहाँ पर काफी दूर दूर से अधिक संख्या में आते हैं बागेश्वर धाम सरकार वरतमान समय में काफी चर्चिन भी हो गया है यहाँ पर महराश्री धिरेंद्र कृष्ण दौरा लोगों के कहने से पहले ही उनकी समस्या उनके ही सामने पर्चे पर लिक कर बताती जाती हैं यहाँ पर भूत प्रेत की समस्याओं से जुड़ी समाधान के लिए भी लोग काफी दूर दूर से पहुंचते हैं नर्सिंगर से पहुंचे हमारे समवाधाता ने धाम पर पहुंचे श्रद्धालों से भी चर्चा की इस दरान कलाकार गगन सक्सेनन ने अपने हाथों से बनाई तस्वीर भी महराश्री को भीट की इस समय करो प्यार करने कर दो आप हम से मिल पाओ या ना रख पाए बचा भंपाए बादिशु धांपर किसी की महमा नहीं है किसकी महमा है भाकिसवर पालाजी की महमा है और भाईया हम तो पुछी आखन सा लेकर है लाखों रोग अधरन गया आते हैं आख से दस्था खाली आते हैं तो जुनियों का वारत रहा है हम दे अनात हैं पच्चा बने अनात हैं यह ऐसा ब्रभारे कि यहां से जोड़ी भरका कहां से आए आप नेपाल से आए क्यार जी आपकी अच्छा मिलेंगे आपकी आस्ता है आपको दर्शन जरूर मिलेंगे यह वागे सुर्दाम कहां से आए आप अच्छी बाद जे बागे सुर्दाम की जे शिर्राम सलातन धर्म की अमारे नर्सिंग अमारे नर्सिंगल के गगन सक्षेन जी जिनोंने बाबा की तस्वीर पेंटिंग अपनी कला के द्वारा पेंटिंग के द्वारा बनाई है बाबा गुर्देव की तस्वीर सन्याजी बाबा की तस्वीर एवं बागे सुर्वाले बाला जी मरायज की तस्वीर तीनों की एक साथ तस्वीर बनाई है इसके लिए आप कफसे लग रहा है ते इसमे किनों ने कहा आप आप से बाते सब्सक्राइब और गुरु जी के आदेश का हुआ और आप उनके साथ उनके साथ उनके जर्पार में आजिर के लिए आया हूँ और बाबाक ने अचीम कर गिया मेरे को कि मेरे इसे जहें में को इतना सब्सक्राइब बाद में मैं लोगों लोग सालों से लोग नहीं आते थे एक बार में बाबा का जर्थन हो जागा और और बाकेशर सरकार के सामने मक्चह में लखत हूं और जेरे-जेरे मैं आभी बाबा का पास अभी यह हूँगा उनका फेट करना उनका पेंटिंग उनका आधेश का वही काम होगा वही बाकेशर नमाएब पूरी की पूरी बागेसर धाम में दर्वाल लगा हुआ है और बाला जी महराज साथ्षास बिराजमान है आपका नाम पंडी जी आप अच्छा अच्छा यह का तोला आप बायु जीड़ा है यहां का भीया श्रीमांद यहां आने का बधान है यहां को प्रेद बाधा है जी जिससे सन्याजी बाबा बालक दरकार प्रिपकरते हैं और कोई मनों कौाम ना हो रहे अगर इसके लिए लाल कपड़े कि है और साधी विवाय के लिए तो फीले कपड़े के अगर पित्त दोस लगे हैं तो सफेथ कपड़े में इसके लिए विधान में आया है आपर अर्जी गार और महराजी जब पर्चा बना देते हैं वो अर्जी लगी ही कहलाती है और अभी मंतर्ट नार्यल होता है यहां वो अप वीरेंदर सिंग की रिपोर्ट